हेलो गाइज, आप लोग के लिए फिर से एक बार मैं जॉब से रिलेटेड अपडेट लेकर के आया हूं। आप लोग को बताना चाहूँगा SSC CGL जो कि 2022 अप्रैल के महीना 11 तारीख से लेकर के 21 तारीख के बीच एग्जाम हुई थी, जिसका कि आंसर की आ चुका है। तो आप लोग किस तरह से चेक करेंगे हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा करके रखें। SSC CGL का आंसर की देखने के लिए सबसे पहले आप लोगों को एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट में आना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। और जो लोग इस वेबसाइट में नहीं आ पाएगा उन लोगों के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूं, तो उस लिंक को टच करके आप लोग इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। तो देखिए आप लोग को कहां पर जा करके देखना होता है, तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन यानी लेटेस्ट न्यूज़ में आप लोग देख पा रहे होंगे दो मई का यहाँ पे एक नोटिस आया है, जिसमें कि लिखा हुआ है uploading of tentative answer key along with candidate response sheet, ठीक है, of combined graduate level examination tier one का यहाँ पे जो कि 2021 का ये एग्जामिनेशन था, यानी कि 2021 का वैकेंसी था, इसीलिए यहाँ पे 2021 लिखा हुआ है। बट इसका जो एग्जाम हुआ था वो 2022 में हुआ था, 11 से लेकर के 21 तारीख के बीच में, यानी कि अप्रैल 11 से लेकर के 21 अप्रैल 2022 के बीच में। तो चलिए देखते हैं, इसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस तरह का आएगा, तो इसको आप लोग को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग के सामने जो डाउनलोड होकर के आएगा वो कुछ इस तरह का दिखता है। चलिए मैं आप लोग को पीडीएफ को ओपन करके दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह का दिखेगा यहाँ पे। तो देखिए आप लोग के लिए क्या लिखा गया है इस नोटिस में। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे लिखा गया uploading of tentative answer key along with the candidate response sheet of combined graduate level examination tier one two thousand twenty one. फिर देखिए यहाँ पर tier one tier one of combined graduate level examination was conduct, जो कि ग्यारह चार दो हज़ार बाईस से लेकर के इक्कीस चार दो हज़ार बाईस के बीच एग्जाम हुआ था इसका। और यहाँ पर आप लोग को आंसर की देखने के लिए नीचे में एक लिंक दिया गया है, चलिए मैं इसको भी दिखा दूंगा। फिर देखिए यहाँ पर अगर आप लोग के आंसर की में कुछ भी आप लोगों को गड़बड़ी लग रहा है या फिर आप लोग को कुछ भी आशंका या फिर कुछ भी अगर डाउट है तो आप लोग यहाँ पर रीचेक करवा सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पर टाइमिंग दिया गया है कि दो पाँच दो हज़ार बाईस से पाँच पी एम से लेकर के सात पाँच दो हज़ार बाईस पाँच पी एम तक यहाँ पे आप लोग रिक्वेस्ट कर सकते हैं, डाल सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन एंड आंसर चैलेंज कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर सात पाँच दो हज़ार बाईस पाँच पी एम तक ही आप लोग रिक्वेस्ट कर सकते हैं रीचेक के लिए। और यहाँ पर आपका जो भी आंसर शीट है उसको अगर बाद में आप लोग देखना चाहते हैं तो उसको आप लोग प्रिंट करके रख सकते हैं, क्योंकि ये कुछ ही दिन के लिए अवेलेबल होगा, उसके बाद यहाँ पर से हट जाएगा, यानी कि आप लोग लॉगिन करके नहीं देख पाएंगे, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर आंसर की देखने के लिए नीचे में एक लिंक दिया गया है, जो कि लिंक नहीं दिख रहा है आप लोगों को, ये एक कुछ लिखा हुआ दिख रहा है सेंटेंस, बट ये एक लिंक है, ठीक है, जो कि यहाँ पे पीडीएफ में डाला हुआ है। तो इसी लिंक पे आप लोगों को टच करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद देखिए यहाँ पर कोई भी एक सर्च सर्च ब्राउजर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं क्रोम सेलेक्ट कर लिया हूँ।
सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर अगला जो पेज खुल करके आएगा कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर देखिए combined graduate level examination 2021 tier 1 यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट है, इसमें सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को क्लिक है नीचे में दिख रहा होगा, यहाँ पर इसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आएगा। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को क्या क्या डाल करके लॉगिन करना होता है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ऊपर में रोल नंबर जो कि आपके एडमिट कार्ड में दिया हुआ है वही रोल नंबर आप लोगों को डालना है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं डालना है, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर सिर्फ रोल नंबर डालना है। ऊपर में लिखा गया है कि roll number as per admission certificate, यानी कि एडमिट कार्ड में जो दिया गया है वही रोल नंबर यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है। फिर पासवर्ड, ठीक है, पासवर्ड जो आपका डेट ऑफ बर्थ होता है जो कि आपके एडमिट कार्ड में ही दिया गया था, एग्जाम के टाइम में आप जो भी पासवर्ड डाले थे आपका डेट ऑफ बर्थ ही रहता है, तो वही पासवर्ड यहाँ पर इंटर करना है। इंटर करने के बाद देखिए यहाँ पे नीचे में लॉगिन दिख रहा होगा आप लोगों को, तो लॉगिन को टच करके लॉगिन हो जाना है। लॉगिन करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है। तो यहाँ पर देखिएगा, इसको आप लोग नीचे आइएगा, यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, अगर आप लोग पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं इस इंस्ट्रक्शन को। फिर आप लोगों को नीचे आना है और यहाँ पर क्लोज दिख रहा होगा, इसे में टच करके क्लोज कर देना है इसको। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे इस लाइन पे नीचे में हल्का हल्का लिखा हुआ दिख रहा होगा, इसी लाइन पे देखिएगा तो इधर राइट साइड में यहाँ पे ब्लू ब्लू दिख रहा होगा क्लिक here, ठीक है। तो इसी में आप लोगों को टच करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टच कर दिया हूँ। टच करने के बाद अगला पेज कुछ इस तरह का खुल के आता है, जो कि यहाँ पर आपका डिटेल देखने को मिल जाता है, जैसे कि रोल नंबर हो गया, कैंडिडेट नेम हो गया, आपका सेंटर हो गया कि कहाँ पे आपका एग्जाम सेंटर पड़ा था, किस दिन पड़ा था, कितना से कितना बजे तक आपका एग्जाम था, और यहाँ पे सब्जेक्ट देखने को भी मिल जाता है। तो आप लोगों को किस तरह से देखना है, जैसे कि यहाँ पर मेरा देख पा रहे होंगे आप लोग ये आंसर की है। तो यहाँ पर आप लोगों को किस तरह से चेक करना होता है, किस तरह से मिलान करना होता है और पता करना होता है कि आपका आंसर सही है या नहीं। तो देखिए आप लोग को मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मेरा पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे देख पा रहे होंगे और राइट साइड में भी दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन का जो आंसर है वो करेक्ट आंसर जो है वो है यहाँ पे दूसरा नंबर, ठीक है। और जो मैं जो आंसर किया हूँ वो है राइट साइड वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो पहला है वो आंसर सही है, क्योंकि यहाँ पर भी दूसरा है और यहाँ पर भी दूसरा नंबर है, तो यहाँ मेरा दोनों सही है, यानी कि ये पूरी तरह से क्वेश्चन नंबर वन मेरा करेक्ट है, आंसर सही है मेरा। फिर उसी तरह आप लोग देख पाएंगे दूसरा क्वेश्चन का आंसर, तो यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर तीसरा नंबर इसमें सही है यहाँ पे, और मैं क्या लगा करके आया हूँ तो देखिए यहाँ पर मैं भी तीसरा नंबर के लगा करके आया हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये भी और ये भी दोनों मैच किया है, यानी कि जो दूसरा नंबर क्वेश्चन है वो भी मेरा सही है, ठीक है। तो उसी तरह आप लोग देखिएगा और भी, जैसे कि यहाँ पे गलत मैं दिखा देता हूँ कि किस तरह से आप लोगों को गलत को देखना है। तो यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे एक नंबर सही है, ठीक है, ये है एसएससी की तरफ से जारी किया गया आंसर। और ये राइट साइड में देखिएगा, ये हम लोगों ने दिया है आंसर, हम लोग जब एग्जाम देने गए थे उस टाइम दिए हैं वो वाला आंसर यहाँ पे दिखाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का एक नंबर सही है जो कि एसएससी बोलता है, और यहाँ पर जो आंसर है वो मेरे द्वारा लगाया गया आंसर है, यानी कि मेरे द्वारा चूज किया गया आंसर है, और इधर वाला एसएससी के द्वारा चूज किया गया आंसर रहता है, यानी कि ये करेक्ट आंसर है और ये हम लोगों ने जो भी आंसर दिया है वो आंसर होता है, ठीक है। दोनों में मैच कर लेना है आप लोगों को। और अगर आप लोग कोई भी क्वेश्चन का आंसर नहीं दिए हैं तो उसको आप लोग कैसे देखिए, तो देखिए यहाँ पर चौदह नंबर क्वेश्चन में जिसका आंसर मैं नहीं दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे एसएससी का के द्वारा जो आंसर है वो दिखा दिया गया है कि इसका जो आंसर होगा चौथा नंबर होगा, बट मैं यहाँ पे आंसर नहीं दिया हूँ। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, चूज ऑप्शन में खाली है, ठीक है, यानी कि कोई भी आंसर मैं नहीं दिया हूँ और ऊपर में स्टेटस दिखा रहा है नोट आंसर, ठीक है। तो इसी तरह देखिए नीचे वाला में मैं दिया हूँ तो यहाँ पर देखिए स्टेटस आंसर दिखा रहा है और यहाँ पे चूज ऑप्शन जो है मैं दूसरा ऑप्शन चूज किया था, बट यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर जो मेरा आंसर है वो गलत हो गया है। तो इस तरह करके आप लोग सारा क्वेश्चन यानी कि टोटल का टोटल आप हंड्रेड क्वेश्चन का यहाँ पे चेक कर सकते हैं आंसर की, आपका जो आंसर है वो सही है या नहीं। अगर आप लोग को डाउट लगता है या, या फिर आप लोग रीचेक कराना चाहते हैं कोई भी क्वेश्चन का आंसर, तो आप लोग देखिएगा यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आईडी भी दिया गया है, तो इसी आईडी के जरिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और चेक भी करा सकते हैं, जो कि नोटिस जारी किया गया है पाँच से सात के बीच करा सकते हैं, पाँच मई से सात मई के बीच। तो इस तरह से आप लोग चेक कर लीजिएगा। और अगर आप लोग इस आंसर शीट को प्रिंट करना चाहते हैं तो देखिए सबसे ऊपर में ही यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है प्रिंट, तो इसी में जाकर के आप लोग प्रिंट भी कर सकते हैं। अगर आप लोग को इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला या फिर कुछ भी हेल्प मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा करके रखें।